सभी का वार्म वेलकम है Y T your English tutor पे। मेरा नाम है अमन बहल। आज सुबह का The Hindu का सेकंड एडिटोरियल हम पढ़ने वाले हैं। आर्टिकल का नाम है लॉ एंड पब्लिक ओपिनियन। ये आर्टिकल लिखा हुआ है ए जी पेरारीवलन की रिलीज पे। ये 19 साल का लड़का जिसके ऊपर आज से 30 साल पहले आरोप लगा था राजीव गांधी की हत्या में शामिल होने का। अब इस लड़के को जो अब 30 का नहीं है, अब तो 50 का हो चुका होगा, इस लड़के को जेल से रिहा करने की बात हो रही है और आर्टिकल इस चीज़ को डिस्कस करेगा क्या स्पेशल सर्कमस्टेंसेस को देखते हुए ऐसे बड़े हत्यारों को रिहा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल है मैं कहूँगा, और ये आपका आज का क्विज। आर्टिकल को पढ़ो, चीज़ों को सीखो और इस क्विज पे ग्रामर, वोकेबलरी, स्ट्रक्चर्स को अप्लाई करो। क्लास के लास्ट में क्विज का मैं आपको सोल्यूशन देता हूँ। अभी शुरू करेंगे, आइए कुछ नया सीखते हैं। कह रहा है लॉ एंड पब्लिक ओपिनियन। देखिए, पब्लिक ओपिनियन मतलब पब्लिक की राय, पब्लिक का जो कहना है, आपकी और मेरी ओपिनियन। और लॉ का मतलब होता है कानून। इस फ्रेज का मतलब ये हुआ कि क्या कानून को पब्लिक ओपिनियन के हिसाब से चलना चाहिए? क्या पब्लिक ओपिनियन कानून को बताएगी कि उसको कैसे काम करना है, या कानून अपना रास्ता खुद तय करेगा? बात की जा रही है ऑन पेरारीवलन रिलीज। इस पेरारीवलन नाम के शख्स की रिहाई की बात हो रही है जिसपे आज से 30-32 साल पहले राजीव गांधी की हत्या का आरोप लगा था। अब देखो डिटेल में देखते हैं क्या कहना चाह रहा है, इसके टाइटल पैराग्राफ से पता लगेगा। कह रहा है the release of Perarivalan is no endorsement of any claim of his innocence. कह रहा है जो रिलीज है, जो रिहाई है पेरारीवलन नाम के शख्स की, कह रहे ये रिहाई कोई भी इंडोर्समेंट नहीं है, कोई भी प्रमोशन नहीं है उसके किसी भी दावे का, और जो दावा है उसकी मासूमियत का, उसके ब्लेम फ्री होने का, इनोसेंस का। तो पेरारीवलन को सिविल सोसाइटी के कहने पे, लोगों की डिमांड पे जेल से रिलीज तो किया जा रहा है, लेकिन इसकी रिहाई में ऐसा बिल्कुल भी ना समझें कि ये लड़का जो है, ये जो आदमी जो है, किसी भी तरीके से बेगुनाह था, इनोसेंट था। तो इनोसेंट तो ये नहीं था, लेकिन लोगों के कहने पे इसको खाली रिहाई, रिहाई जो है इसकी हो रही है। रिलीज की वर्ब है इस, एंडोर्समेंट का मतलब होता है प्रमोशन या सपोर्ट, है ना, किसी के लिए आपका सपोर्ट। चलिए, सब्जेक्ट है आपका रिलीज ग्रीन, ग्रीन कलर में, वर्ब है आपके इज पिंक कलर में। सब्जेक्ट्स और वर्ब्स आपको ग्रीन और पिंक कलर में पूरे आर्टिकल में मिलेंगे। अगर आप मुझसे ये पूछो कि सर मैं सबसे अच्छा काम क्या कर सकता हूँ जिससे कम से वक्त, कम से कम वक्त में English सीख सकूँ, तो मैं आपको बोलूँगा सेंटेंस में सब्जेक्ट और वर्ब को चेज करना। तो ये ग्रीन और पिंक को आपको चेज करना है, पढ़ते हुए साथ में लेना है दिमाग में, आपकी अंडरस्टैंडिंग बूस्ट होगी। अब एक काम करते हैं, आर्टिकल की सारी वोकैब पे नज़र डालते हैं ताकि अपने इसको स्मूथली पढ़ते जाएं। आ जाओ। अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए आप मुझसे जुड़ सकते हैं वाई टी एप्लीकेशन पे। आपकी अपनी एप्लीकेशन है, जाके डाउनलोड करें कमेंट सेक्शन से। आपको मिलेंगे यहाँ पे कोर्सेज। राइटिंग का कोर्स है, बिल्कुल बेसिक से एडवांस आप लिखना सीख सकते हो मेरे साथ।
इसी तरीके से बैंकिंग और SSC दोनों के Courses available हैं। सारा सिलेबस आपका बैंकिंग SSC Exams का कवर हो जाता है। कोई भी क्वेरी हो ऐप से रिलेटेड या नंबर है इस पर WhatsApp करें। कुछ फ्री कंटेंट और फ्री टेस्ट भी ऐप पे अपलोड हो गए हैं, आप उनका फायदा भी ले सकते हो। राइटिंग कोर्स पे आज 12 की जगह 16 महीने की वैलिडिटी मिल रही है, जरूर से इसका फायदा उठाएँ आज रात 12 बजे तक एडिशनल 4 मंथ्स वैलिडिटी का। चलिए, अपनी वोकैब शीट है हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल है, रोज़ अपडेट होती है, ग्रुप से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। एक चीज़ और ऐड कर दूं यहीं पे, अगर आप चैनल पे अभी भी नए आए हो और आपको पता नहीं है कि मैं शुरू कहाँ से करूँ, मेरी तैयारी कैसे शुरू होगी बैंकिंग की, SSC की या यूपीएससी की, तो सीधा सा एक तरीका है, आप पहले 10 दिन का ब्रेक लो और इस प्लेलिस्ट को पूरा करो। होम पेज पे रखी है Complete English Grammar for all competitive exams, बहुत ही पावरफुल प्लेलिस्ट है, आपका सारा बेसिक्स English का यहाँ से बिल्ड हो जाएगा। फिर आर्टिकल आप पढ़ोगे, चीज़ें समझ में आएंगी और आपकी वहाँ से प्रिपरेशन एक्चुअल में शुरू होती है। ठीक है, लाखों लोग कर चुके हैं, इस प्लेलिस्ट से आपको भी शुरू करना है। आज के वर्ड्स हमारे एम्बिट, कन्वर्जेंस, डास्टर्डली, पॉन्डर और एम्ब्रॉइल्ड। पांच वर्ड्स को डिटेल में करेंगे। एम्बिट का मतलब होता है स्कोप, डोमेन या दायरा, purview, orbit, jurisdiction, remit, sphere या रियाम भी बोलते हैं। अब देखो बहुत सारे इसके सिनोनिम है दायरे के, है ना। हमारे पास आज जो वर्ड आया ना वो आया जूरिस्डिक्शन इस आर्टिकल में। Law making powers on police and agriculture fall under the ambit या jurisdiction of the states of India. कानून बनाने की जो ताकतें हैं पुलिस पे और कृषि पे, एग्रीकल्चर पे, ये एम्बिट में फॉल करती हैं, दायरे में आती हैं, जूरिस्डिक्शन में आती हैं हमारे भारत के राज्यों के। तो जूरिस्डिक्शन नाम का वर्ड दिमाग में बिठा लें, आपकी दायरा है ना, आपकी, आपकी सीमाओं का दायरा या आपकी पावर्स का दायरा जूरिस्डिक्शन कहलाता है। अगला वर्ड है हमारे पास कन्वर्जेंस। वर्ड्स का मतलब किनारा, कन का मतलब साम-, साथ में। जब किनारे साथ में मिल जाते हैं, जब मिलन होता है, संगम होता है, मर्जिंग होती है, कॉन्फ्लुएंस होता है, उसको बोलते हैं कन्वर्जेंस। अक्सर ऐसा कब होता है? जब लोग आपस में अग्री करें, है ना, जब लोग आपस में कोऑपरेट करें, तो अलग-अलग टाइप के लोग जब एक साथ आते हैं, अग्री करते हैं, कोऑपरेट करते हैं, तो उसको कहते हैं कन्वर्जेंस। तो कन्वर्जेंस नाम के वर्ड का एक सिनोनिम है कंकरेंस, इसको आज आप आर्टिकल में देखेंगे। COVID nineteen vaccines are the result of convergence of many streams of science. Covid की जो वैक्सीन्स हैं वो एक नतीजा है कन्वर्जेंस का, मिलन का, साइंस की कई स्ट्रीम्स के। इसमें वायरोलॉजी भी है, इसमें, अ, मेडिसिन साइंस भी है, कई चीज़ें साइंस की जो स्ट्रीम्स हैं मिक्स हुई तब कोविड की वैक्सीन मिल जो है बन पाई। कंकरेंस समझ गए ना, कन्वर्जेंस होना, अग्रीमेंट होना, दो चीज़ें आपस में जब अग्री हो जाती हैं तो कंकर भी करने लगती हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास डास्टर्डली, ये एक एडजेक्टिव है, ये सिनोनिम है कावर्डली का। कावर्डली का मतलब होता है बुजदिली भरा, है ना, कायरता भरा। हाईली कावर्डली को डास्टर्डली बोलते हैं। कावर्डली और डास्टर्डली एक दूसरे के सिनोनिम है, लेकिन कावर्डली की एक्सट्रीम फॉर्म है dastardly. Separatist in the valley have targeted non Kashmiris in dastardly attacks. कई अलगाववादियों ने घाटी के अंदर टारगेट किया है नॉन कश्मीरीज को कई निहायती बुजदली भरे अटैक्स में, डास्टर्डली अटैक्स में। बीच में आपने सुना होगा ना, वैली के अंदर किसी गोलगप्पे वाले को, किसी रेडी वाले को, छोटे मोटे जो है कामगार मजदूरों को यूपी बिहार के, राजस्थान के कश्मीर में अटैक किया जा रहा था। तो उससे हमने इस वर्ड को अटैक कर दिया है, जो है जोड़ दिया है। ये सभी अटैक्स बहुत ही कावर्डली थे, बहुत ही डास्टर्डली थे, ठीक है। तो डास्टर्डली नाम का वर्ड आज आर्टिकल में आएगा, निहायती कायरता भरा काम कहलाता है डास्टर्डली। फिर एक वर्ड है पॉन्डर। पॉन्डर का मतलब होता है किसी चीज़ पे गहन सोचना, बहुत जो है गहरे से विचार करना, है ना, ख्याल ख्याल करना। थिंक और consider deeply is to ponder. We need to ponder over all of our available alternatives. हमें बहुत ज़रूरत है कि हम पॉन्डर करें, हम गहरे से सोचें, कंसीडर करें हमारे सभी विकल्पों को जो हमारे पास अवेलेबल है। अब पॉन्डर के बाद में ओवर आ भी जाता है और चाहो तो आप ना भी लगाओ। पॉन्डर ओवर भी चलता है और पॉन्डर बिना ओवर के भी चलता है। Ponder all our alternatives and ponder over all our alternatives दोनों एक ही बात है। ये छोटी छोटी बारीकियां पकड़ा करो, है ना। ओवर लगाना या ना लगाना पॉन्डर के बाद एक ही बात होती है। अब पॉन्डर को डेलिबरेट या रूमिनेट करना भी बोलते हैं। रूमिनेट मैं कहूँगा बहुत ही अच्छा वर्ड है, एग्जाम पर्पज से पूछा जाने वाला। कुछ वर्ड्स होते ही ऐसे हैं जिसको देखते एग्जामिनर को पूछने का मन करे, है ना। तो रूमिनेट पॉन्डर का सिनोनिम होता है। लास्ट वर्ड है हमारे पास एम्ब्रॉइल्ड। एम्ब्रॉइल्ड का मतलब होता है गहरा इन्वॉल्व, किसी चीज़ में बहुत बुरे से फंसा हुआ। I became embroiled in an argument with a taxi driver. मैं इन्वॉल्व हो गया बहुत गहरे से एक आर्ग्यूमेंट में, एक बहस में, एक टैक्सी ड्राइवर के साथ। एम्ब्रॉइल्ड, एंटेंगल्ड और पार्टिसिपेटिंग तीनों एक दूसरे के सिनोनिम है। इसको इन्वॉल्व भी बोल सकते हैं ना, बहुत ज़्यादा अंदर किसी चीज़ के आप घुसे हुए होते हो। तो यही चार पांच वर्ड्स हैं, डिटेल्स में हो गए हैं। सैटरडे संडे में रिवीजन किया करो। ये शीट आपको इसीलिए देता हूँ ताकि आपका मंथली और वीकली रिवीजन होता रहे। डाउनलोड कर लेना इसको। चलिए एक समरी आपको दे दें किस बारे में लिखा हुआ आर्टिकल पता लगे। राजीव गांधी की 1989 में हत्या की गई थी, उसमें सात लोगों का हाथ था। सात में से एक था पेरारीवलन। अब देखो पेरारीवलन जो है ना तब से जेल में ही है इन सात लोगों के साथ, और इसकी रिहाई की बात चल रही है। रिहाई क्यों हो रही है? क्योंकि ये उस वक्त था 19 साल का जिस वक्त इसको जेल में डाला गया था, थोड़ा नादान था दिमाग से भी। दूसरा, राजीव गांधी की हत्या में जो बैटरी परचेज हुई थी, जो बॉम्ब उड़ाने के लिए बैटरी आई थी, वो बैटरी में लाने को इसका हाथ था। तो इसका हाथ तो था लेकिन बहुत बड़ा हाथ नहीं था। और पब्लिक का यही कहना है कि अब 30-35 साल हो चुके हैं, अब इसकी सज़ा की जो है रिहाई होनी चाहिए। तो फाइनली इनको रिहा किया जा रहा है, लेकिन इसमें एक लॉन्ग बैटल चली है तमिलनाडु के गवर्नर स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में। इस बैटल के बीच में सुप्रीम कोर्ट पड़ा और उसने बोला कि सब साइड में हो जाओ, मैं अपनी एक्स्ट्रॉर्डनरी पावर यूज़ कर रहा हूँ और इस आदमी को रिहा कर रहा हूँ। अब हमारा आर्टिकल दो चीज़ों पे नज़र डालेगा। पहली चीज़, क्या पब्लिक के ओपिनियन पे, लोगों के कहने पे किसी की सज़ा माफ़ी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? और दूसरी चीज़, जब अब, जब जो है किसी स्टेट का लेजिस्लेटिव किसी काम को करने के लिए गवर्नर को बोल देता है तो क्या गवर्नर को उसमें टांग फंसानी चाहिए या नहीं चाहिए? तो दो क्वेश्चंस पे आज जो है विचार करने वाला है। आज की टोन है इंक्विजिटिव। इंक्विजिटिव टोन क्या होती है? जब आपसे कुछ सवाल पूछा जाए, आर्टिकल आपसे सवाल पूछेगा दो जगह, मैं आपको बताऊंगा जहां पूछेगा। तो जब भी आपसे आर्टिकल सवाल पूछता है ना, कोई नए क्वेश्चंस को आपके सामने खड़ा करता है, तब इंक्विजिटिव टोन के आर्टिकल्स होते हैं। तो एक नई टाइप की टोन है, इसको नोट करें। चलिए शुरू करें आर्टिकल को। आ जाओ, बहुत इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। कह रहा है the Supreme Court has invoked its extraordinary power to really order the release of A G Perarivalan, one of the seven convicts in Rajiv Gandhi assassination case, for whose freedom his mother, many political parties and vast sections of public opinion have been campaigning for years. कह रहे सुप्रीम कोर्ट ने इन्वोक कर दिया है। इन्वोक करने का मतलब होता है जगाना या एक्टिवेट करना, सम्मन करना। सुप्रीम कोर्ट ने सम्मन एक्टिवेट कर दिया है, जगा दिया है अपनी स्पेशल विशेष पावर्स को, एक्स्ट्रॉर्डनरी पावर को। और किस लिए भाई? ऑर्डर करने के लिए रिहाई को पेरारीवलन नाम के इस आदमी की। शायद मैं इनका नाम सही से प्रोनाउंस नहीं कर रहा हूँ, तमिल लोग बता सकेंगे, कोई तमिल हो तो ज़रूर से बताना, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी एक्स्ट्रॉर्डनरी पावर्स को जगा करके पेरारीवलन को रिलीज़ करवाया है। अब ये पेरारीवलन कौन है? ये एक है उन सात कॉन्विक्ट्स में से, उन सात ऐसे लोगों से जिनके ऊपर हत्या का आरोप सिद्ध हुआ था, और कॉन्विक्ट्स थे ये राजीव गांधी असैसिनेशन केस में, राजीव गांधी की हत्या में। और कह रहे ये वो भी हैं जिनके लिए, फॉर हुज, फॉर हुज का मतलब जिनके लिए, कह रहे जिनके लिए या जिनकी फ्रीडम के लिए, आज़ादी के लिए उनकी माँ यानी उनकी मदर, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज और काफ़ी बड़ा सेक्शन यानी समुदाय जो है पब्लिक ओपिनियन का, लोगों की राय का, कह रहे ये सब लोग कैंपेन कर रहे हैं कई सालों से, अभियान चला रहे हैं कई वर्षों से। आई बात समझ में? तो सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे इनको रिलीज़ करवाया है अपनी एक्स्ट्रॉर्डनरी पावर को यूज़ करते हुए। ये वही आदमी है जो सात में से एक है उन हत्यारों में से, और जिसकी रिहाई के लिए उसकी माँ, कई पॉलिटिकल पार्टीज़ और कई सेक्शंस जो हैं सोसाइटी के कई सालों से अभियान चला रहे हैं, कैंपेन कर रहे हैं। सेंटेंस क्लियर है? द कोर्ट की वर्ब है हैज़ इन्वोक्ड। सुप्रीम कोर्ट, कोई भी कोर्ट हो, कोई भी गवर्नमेंट एजेंसी हो, अपने आगे हमेशा द को लेती है। स्टैट्यूटरी एजेंसीज तो हमेशा द को लेंगी ही लेंगी, संवैधानिक जितने भी इस्टेब्लिशमेंट है, है ना। वन के बाद में अगर ऑफ लगे तो इसका मतलब क्या है, एक प्लूरल नाउन लेगा, तो one of seven convicts, convicts है ना, वन ऑफ के बाद में प्लूरल नाउन। अच्छा, पॉलिटिकल पार्टीज, मदर, एक सेकेंड रुक जाओ, मैं इसको सही कलर दे दूं, जस्ट मिनट।
ठीक है, ये हो गया ब्लू कलर, जो है ग्रीन कलर। मदर पार्टीज और सेक्शंस तीनों की वर्ब है हैव बीन कैंपेनिंग। ये तीनों कैंपेन करते आ रहे हैं, पास्ट से भी और आज भी कर रहे हैं, तो have been campaigning present perfect continuous tense. Vast का मतलब होता है बहुत बड़ा। अब एक बहुत ही प्यारा कॉन्सेप्ट है यहाँ पे, दो मिनट लगेंगे उसको समझने में। मैं पहले आपसे एक सवाल पूछता हूँ, आप पहले खुद से पूछो, ठीक है। हैव बीन कैंपेनिंग की जगह, हैव बीन कैंपेनिंग की जगह अगर मैं हैज़ कैंपेन्ड लिख दूँ तो इस सेंटेंस में और इसके मीनिंग में क्या चेंज आ जाएगा, ठीक है। जिसको आता हो पहले सोच लो, जिसको आता हो तो पोस्ट करना कमेंट्स में। अभी इस पूरे कॉन्सेप्ट को देखो, कॉन्सेप्ट बड़ा है, मैं आपको डिटेल में अभी करवाऊंगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, एक बार फ्लो बने अपना। कह रहे the suicide bombing that took the life of Rajiv Gandhi along with that of 15 others, including 9 police personnel on Tamil soil, caused a great deal of revulsion in the state, but this sentiment abated with the passage of time. अब बता रहे हैं पब्लिक ओपिनियन इनके लिए बनी कैसे, इस आदमी के लिए जो तो हत्यारा था, इसने तो हत्या की थी। कह रहे जो सुसाइड बॉम्बिंग थी जिसने टुक किया था राजीव गांधी की लाइफ को, और किसके साथ, अलॉन्ग विद साथ में जिंदगियों के पंद्रह अदर्स की, लाइफ के पंद्रह अदर्स की, जिसमें शामिल थे नौ पुलिस वाले, नाइन पुलिस पर्सनल। और सुसाइड बॉम्बिंग हुई थी तमिल सॉइल पे, तमिलनाडु की भूमि पे। कह रहा है ये बॉम्बिंग जो है ना इस टाइप की, जिसने इतने लोगों की जान ली है ना, पंद्रह पुलिस वालों की, राजीव गांधी की। कह रहा है इस बॉम्बिंग ने कोज कर दिया एक बहुत ही बड़ी डील को। ग्रेट डील का मतलब है बहुत बड़ी मात्रा, बहुत बड़ी अमाउंट, है ना। तो इसने बहुत बड़ी क्वांटिटी ऑफ रिवल्जन को कोज कर दिया। रिवल्जन का मतलब होता है हेट्रेड, लोथ, डिसलाइक इस स्टेट के अंदर, तमिलनाडु के अंदर। तो सभी को नफरत हो गई इन लोगों से जिन लोगों ने इस काम को किया था। कह रहा है लेकिन बट ये जो नफरत की भावना है, जो सेंटिमेंट है, ये एबेट हो गया, ये धीमा पड़ गया, मंदा पड़ गया जैसे जैसे वक्त गुजरता गया with the passage of time. तो शुरू में तो सब बोलते थे फांसी पे लटका दो, लेकिन अब तीस बत्तीस साल के बाद बोल रहे हैं कि इसको छोड़ दो, ये नादान बच्चा था, इससे गलती हो गई। बॉम्बिंग की वर्ब है कोज्ड, दैट की वर्ब है टुक, दैट आया बॉम्बिंग के लिए ऑफ कोर्स, इंक्लूडिंग का मतलब है शामिल, पर्सनल। अच्छा ये बताओ मुझे, पर्सनल जो लिखा हुआ है, अगर इस वर्ड की मैं स्पेलिंग चेंज कर दूं तो इसमें क्या फ़र्क पड़ेगा? पहला वर्ड तो है ये पर्सनल, ठीक है, पर्सनल, और दूसरा वर्ड है पर्सनल, इन दोनों में क्या फ़र्क है? बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, डिक्शनरी खोलोगे तो देखते ही समझ में आ जाएगा। डालो कमेंट्स में, लिखने से आपको लॉन्ग टर्म तक याद रहता है, है ना, पर्सनल और पर्सनल में क्या फ़र्क होता है। चलो, सुसाइड बॉम्बिंग की वो होगी कोज, रिवल्शन मैंने आपको बता दिया, नया वर्ड है हेटरेड, डिसलाइक, किसी के लिए बहुत ज़्यादा घृणा, नफरत, है ना। सेंटिमेंट की वर्ब है एबेटेड, एबेट होने का मतलब होता है चीज़ों का धीमा पड़ना, मंदा पड़ना, डी एस्केलेट या डी इंटेंसिफाई होना। With the passage of time का मतलब, मतलब है वक्त गुजरने के साथ। चलो एक कॉन्सेप्ट है यहाँ पे ग्रामर का, कर लें फटाफट से, दैट वाला रिवाइज हो जाएगा आपका सबका, है ना।
ये कॉन्सेप्ट क्या कहता है? चार सेंटेंसेस देखो आपके सामने लिखे हुए हैं। पहले इन देखो चार सेंटेंसेस में कोई एरर आपको दिख रही है क्या? The speed of rocket is double of an airplane. Rocket की स्पीड एक प्लेन की स्पीड से दुगनी होती है। The area of the bedroom is larger than that of the sitting room. जो एरिया है सिटिंग रूम के एरिया से ज़्यादा है। Home minister's views are similar to health minister. Home minister की व्यूज़ जो हैं एक जैसी हैं हेल्थ मिनिस्टर के जैसी। And lives of rich kids are entirely different from the poor ones. अमीर बच्चों की ज़िंदगियाँ पूरे तरीके से अलग होती हैं गरीब बच्चों से। चलो, चारों के अंदर हमने कंपैरिजन किया दो तीन चीज़ों का। जो रॉकेट की स्पीड है वो डबल है एयरप्लेन से, ठीक है। हिंदी में सेंटेंस ठीक है भाई, रॉकेट जो है वो डबल स्पीड से भागता है एयरप्लेन के मुकाबले, लेकिन English में सेंटेंस गलत है। क्यों भाई? देखो स्पीड जो है ना, स्पीड रॉकेट की स्पीड जो है वो डबल है एयरप्लेन से नहीं, एयरप्लेन की स्पीड से। तो मुझे लिखना चाहिए is double double the speed the speed of an airplane. ऐसा ही लिखना चाहिए ना भाई, स्पीड को स्पीड से कंपेयर करेंगे, रॉकेट की स्पीड को एयरप्लेन से कंपेयर नहीं कर सकते हैं, रॉकेट के साइज को एयरप्लेन से कंपेयर किया जा सकता है ना। साइज को साइज से करो, स्पीड को स्पीड से करो, रॉकेट को एयरप्लेन से करो, तब चलेगा। तो इस केस में स्पीड को आपको स्पीड से कंपेयर करना पड़ेगा और यहाँ पे द स्पीड लिखना पड़ेगा। अब ये सेंटेंस हो गया बिल्कुल ठीक, लेकिन अब इसको और इम्प्रूव किया जा सकता है। क्यों? देखो स्पीड यहाँ भी आ रहा है, स्पीड यहाँ भी आ रहा है, तो दो बार एक ही वर्ड को एक सेंटेंस में यूज ना करें, आप यहाँ पे लिख दें दैट। बस यही कॉन्सेप्ट है। दैट कैसे सेंटेंस में घुस जाता है, जैसे यहाँ पे दैट घुसा हुआ है, है ना। अगला सेंटेंस देखो, the area of the bedroom is larger than that of the sitting room. Area जो है बेडरूम का वो बड़ा है सिटिंग रूम के एरिया से। तो यहाँ पे एरिया को कंपेयर किया जा रहा है एरिया से, और एरिया दिखने की बजाय दूसरी बार हमने लिख दिया है दैट. आ रही है बात समझ में? इस तरीके से सेंटेंस में दैट को घुसाया जाता है अगर दो चीज़ों को बराबरी वालों को कंपेयर करवाना हो। ये दैट का मतलब कुछ और नहीं, एरिया ही है, ये इस दैट का मतलब कुछ और नहीं, स्पीड ही है। वैसे ही होम मिनिस्टर की व्यूज़ जो हैं वो बिल्कुल एक जैसी हैं, सिमिलर है हेल्थ मिनिस्टर से। तो होम मिनिस्टर की व्यूज़ हेल्थ मिनिस्टर से एक जैसे नहीं हो सकती, हेल्थ मिनिस्टर की व्यूज़ से उनकी तरह हो सकती है। मान लीजिए होम मिनिस्टर की ऐसी व्यूज़ हैं तो हेल्थ मिनिस्टर की व्यूज़ भी वैसी ही होंगी। तो similar to, similar to the views, the views of the health minister, ठीक है। व्यूज़ को व्यूज़ से कंपेयर कर दिया। अब मुझे बताओ ये जो व्यूज़ है दूसरी बार आ रहा है ना, तो इसकी जगह मैं दैट लिख देता हूँ, ऐसा कर दूँ भाई, ऊपर भी तो यही किया ना, एरिया दूसरी बार आ रहा था तो दैट लिखा, स्पीड आ रही थी तो दैट लिखा, लेकिन व्यूज़ के केस में दैट नहीं आएगा। अब देखो क्यों नहीं आएगा, दैट आता है सिंगुलर के लिए, यहाँ लगाना है दोज, यानी कि प्लूरल आपके पास नाउन है। व्यूज़ के हिसाब से दोज लगाओगे, सिंगुलर के लिए दैट लगाओगे। Lives of the rich kids are entirely different from poor ones. अमीर बच्चों की जो लाइफ्स हैं, जो जिंदगियां हैं, वो पूरे तरीके से अलग होती हैं गरीब बच्चों से नहीं, गरीब बच्चों से नहीं, गरीब बच्चों की लाइफ से। तो फ्रॉम द लाइफ्स, From the lives of the poor ones, ठीक है, गरीब बच्चों की जिंदगियों से। और यहाँ पे द लाइव्स के लिए मैं यूज लिखूँगा दोज. तो दैट और दोज कैसे सेंटेंस में घुस जाता है, किस मीनिंग से, लॉजिक से आपने सीख लिया है। आगे बात समझ में, यहाँ पे इसलिए दैट को लगाया गया है। इसने जिंदगियों को लिया, लाइफ को राजीव गांधी की, साथ ही साथ उन जिंदगियों को भी, that of को भी जो पंद्रह अदर्स की थी। लाइफ की जगह पे दूसरी बार दैट को लगाया गया है। बढ़े आगे, आज के क्विज में इस कॉन्सेप्ट को यूज करेंगे। कह रहे Perarivalan drew much public sympathy largely due to the fact that he was only 19 when he got embroiled in the assassination plot and later revelations that a portion of his con- confessional statement was improved by a police officer to link his purchase of a battery to that one used in the belt bomb that was used in the suicide bombing. अब वही बता रहे हैं कि कैसे सेंटिमेंट चेंज हुए पैसेज के साथ में। कह रहे शुरू में पेरारीवलन ने ड्रॉ किया, खींचा, आकर्षित किया, और किसको, पब्लिक की सिंपथी को, लोगों की, समझ गए ना, सिंपथी को, लोगों की सांत्वना को। और कह रहा है मोटे तौर पे इस वजह से, ड्यू टू इस फैक्ट की वजह से, इस बात की वजह से कि वो महज 19 साल का था जब वो गॉट एम्ब्रॉयल्ड हुआ, जब वो इन्वॉल्व हुआ, इससे शामिल हुआ इस असैसिनेशन के प्लॉट में, इस हत्याकांड की साजिश में। और बाद की रेवलेशंस की वजह से, बाद में होने वाले इस खुलासे की वजह से कि एक पोर्शन जो है, एक हिस्सा जो है उसकी कन्फेशन वाली स्टेटमेंट का, उसकी अपनी, अपनी जो है अपराध को कबूलने वाली जो स्टेटमेंट थी उसका, कह रहे एक पोर्शन जो है इम्प्रूव किया गया था, उसमें छेड़खानी की गई थी एक पुलिस ऑफिसर के द्वारा, ताकि लिंक किया जाए उसकी परचेज को, खरीदी को एक बैटरी की, उसके साथ में वन, उस बैटरी के साथ में जो इस्तेमाल में हुई थी उस बेल्ट बॉम्ब में, जिसका इस्तेमाल हुआ था, यूज़ किया गया था जो सुसाइड बॉम्बिंग के अंदर। लंबा सेंटेंस से क्या फ़र्क पड़ता है, है ना। अगर सेंटेंस को आप ब्रेक, ब्रेक कर सकते हो ना, तो सेंटेंस कोई ऐसा है ही नहीं जो आप समझ ना पाओ। पेरारीवलन की वर्ब है ड्रू, ही की वर्ब है वॉज, ही आया पेरारीवलन के लिए, अगेन ही की वर्ब है गॉट, पेरारीवलन के लिए ही को लगाया गया है। गॉट एम्ब्रॉयल्ड मतलब गॉट इन्वॉल्व, एम्ब्रॉयल्ड का मतलब ही होता है डीपली इन्वॉल्व। पोर्शन की वर्ब है वॉज इंप्रूव्ड पैसिव वॉइस में। रेवलेशंस का मतलब होता है खुलासे, रिवील मतलब खुलासा करना, वर्ब है, इसी से नाउन बना दिया रेवलेशन मतलब खुलासा या डिक्लेरेशन, है ना। तो ये due to the fact, due to the fact and due to revelations, ऐसे बना हुआ सेंटेंस। इन, इन दोनों की वजह से इसको पब्लिक सिंपैथी मिली। चलो आगे बढ़ते हैं। दैट की वर्ब वाज यूज्ड, that आइए, दैट आया बेल्ट बॉम्ब के लिए। कह रहा but essentially the verdict of the three member bench is an indictment of the disregard for federal norms in the deliberate inaction that Raj Bhavan displayed when presented with the cabinet advice to release them in 2018।
अब बता रहा है इसको, भाई इसको रिलीज़ करने के लिए 2018 में बोला गया था, 2022 तक ये आदमी जेल में क्यों है? कह रहा है लेकिन एसेंशली अगर देखा जाए, एसेंशली मतलब एसेंस के तौर पे अगर इस पूरे मामले की एसेंस को, इसकी जिस्ट को बाहर निकाला जाए तो कह रहे जो वर्डिक्ट है ना, जो फैसला है तीन मेंबर की एक बेंच का सुप्रीम कोर्ट की, कह रहा है ये एक इंडाइटमेंट है, ये एक दोष सिद्धि है उस डिसरिगार्ड की, उस अवहेलना की जो डिसरिस्पेक्ट दिखाई गई है फेडरल नॉर्म्स को लेकर के, संघीय नॉर्म्स को लेकर के, और कैसे एक बहुत ही डेलिबरेट इनएक्शन में, एक ऐसी शिथिलता में, एक ऐसे इनएक्शन में जो डेलिबरेट है, सोचा समझा है, पहले से प्री प्लान्ड है, और वो ये, ये वो इनएक्शन है जिसको राजभवन ने दिखाया, तमिलनाडु के गवर्नर के ऑफिस ने दिखाया। राजभवन मतलब गवर्नर का ऑफिस। और कब? जब राजभवन को प्रेजेंट विद किया गया, राजभवन के सामने रखा गया कैबिनेट की एडवाइस को, तमिलनाडु की एडवाइस को कैबिनेट की लेजिस्लेटिव असेंबली की, कि रिलीज़ किया जाए इन लोगों को 2018 के अंदर। तो कई लोगों के रिलीज़ की बात हो रही है 2018 में। तमिलनाडु के कैबिनेट ने इस प्रस्ताव को पारित भी किया, गवर्नर के सामने रखा, राजभवन के सामने रखा, लेकिन राजभवन ने जानबूझकर के इनेक्शन दिखाया डेलिबरेट तौर पे कि इसको रिहा ना किया जाए। और ये दिखाया गया जो ना डेलिबरेट इनेक्शन, ये फेडरल नॉर्म्स का, संघीय नॉर्म्स का डिसरिगार्ड था। और ये जो बेंच है ना जिसने इस अब फाइनली बोला है कि राजभवन को छोड़ो, हम ही रिलीज़ कर रहे हैं, ये बेंच, बेंच का जो वर्डिक्ट है राजभवन की दोष सिद्धि को बताता है, उनकी इंडाइटमेंट करता है, एक्यूज करता है उनके ऊपर बड़े-बड़े आरोप। वर्डिक्ट की वर्ब है इज, इंडाइटमेंट का मतलब होता है फॉर्मल एक्यूजेशन, किसी को दोष, किसी के ऊपर ब्लेम डाल देना फॉर्मली है ना कि आपने ही ऐसा किया है, चार्ज करना किसी को इंडाइटमेंट कहलाता है। फेडरल मतलब संघीय, डेलिबरेट मतलब सोचा समझा, well planned, pre planned, thought out. Raj Bhavan मतलब गवर्नर का ऑफिस, इसकी वर्ब है डिस्प्लेड। प्रेजेंटेड विद यहाँ पे एडजेक्टिव है, पास्ट पार्टिसिपल। ये वो राजभवन है जिसको प्रेजेंट विद किया गया, जिसके सामने रखा गया कैबिनेट की एडवाइस को। कह रहे going by the union government's arguments one can discern that it was the centre's guiding hand that was responsible for the delay. कह रहा है अगर कंसीडर करें, गोइंग बाय करें, अगर हम अकॉर्डिंग टू चलें, हिसाब से चलें, गोइंग बाय का मतलब होता है किसी चीज़ के हिसाब से चलना, ये कंसीडर करना। कह रहा है अगर चले हम हिसाब से सेंट्रल गवर्नमेंट की, यूनियन गवर्नमेंट के आर्गूमेंट के, तो कोई भी आदमी ये समझ सकता है, डिसर्न कर सकता है, फील कर सकता है, नोटिस कर सकता है कि ये जो था ना सेंटर का ही गाइडिंग हैंड था, सेंटर को ही गाइड करने वाला हाथ था, सेंटर का ही हाथ था जो रिस्पॉन्सिबल था, जिम्मेवार था इस पूरी डिले के लिए। तो तमिलनाडु की असेंबली ने बोला कि इनको रिहा कर दिया जाए, लेकिन गवर्नर बीच में आ गए, गवर्नर साहब ने बोला मैं अभी सोचूँगा। और अगर यूनियन गवर्नमेंट के आप आर्ग्यूमेंट देखो तो आपको पता लग जाएगा कि गवर्नर साहब ने ऐसा क्यों बोला था। शायद सेंट्रल गवर्नमेंट ने गवर्नर को बोला था कि आप रिहा मत होने देना इन लोगों को। वन की वर्ब है कैन डिसर्न, दैट की वर्ब है वॉज, that आया गाइडिंग हैंड के लिए, इट की वर्ब है वॉज, इट यहाँ पे इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है। आगे बढ़े, ये गोइंग बाय नाम के फ्रेज को देख लेना, इसका मतलब होता है इस हिसाब से कंसीडरिंग, और डिसर्न का मतलब होता है किसी चीज़ को फील या नोटिस करना।
कह रहा the then governor had referred the cabinet advice to the president for a decision. कह रहा उस वक्त के जो गवर्नर साहब थे 2018 के, जैसे ही उनको कैबिनेट की एडवाइस मिली उन्होंने इसको रिफर कर दिया, आगे भेज दिया, और कहाँ पे भेज दिया? प्रेसिडेंट साहब के पास एक डिसीजन के लिए। तो इस तरीके से इस मामले में देरी का, देरी को जो है देरी का रुख अपनाया गया है ना। गवर्नर ने बोला भाई मुझे नहीं पता, प्रेसिडेंट साहब से पूछो, वो बोलेंगे तो मैं करवा दूंगा रिहा। गवर्नर की वो है हैड रिफर्ड। Then का मतलब है उस वक्त के, आज के नहीं उस वक्त के, इसको अर्स्ट वाइल भी बोलते हैं। प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, कोई भी ओहदा हो, बड़ा या छोटा, उसके आगे आपको द को लगाना होता है। कह रहे the centre too argued that cases involving murder under the IPC came under the president's ex- exclusive jurisdiction in matters of remission of life sentences. और जैसे ही प्रेसिडेंट के पास ये मामला आया, सेंटर ने बयान भी दिया, सेंटर ने भी आर्ग्यू किया, दलील रखी कि ऐसे केसेस जो शामिल करते हैं, इन्वॉल्व करते हैं मर्डर को, और किसके अंदर, इंडियन पिनल कोड के अंदर, आईपीसी के अंदर, ये सभी केसेस आते थे अंडर नीचे प्रेसिडेंट की एक्सक्लूसिव जुरिस्डिक्शन में, प्रेसिडेंट की खास जो है दायरे के अंदर। और ये दायरा कहाँ पे, ऐसे मामलों में जो है रेमिशन का, जो है माफ़ी का, लाइफ सेंटेंसेस का सजा जो है उम्र कैदों का, है ना। तो ऐसा सेंटर ने बोला था। भाई गवर्नर ने बोला कि प्रेसिडेंट से पूछो, और साथ ही साथ सेंटर ने बोल पड़ा, इधर से दलील पेश की कि प्रेसिडेंट से पूछना ही चाहिए, हाँ बिल्कुल ठीक है, क्योंकि प्रेसिडेंट के पास ही पावर्स है ऐसे मामले में सजा माफ़ी की। सेंटर की वर्ब आर्ग्यूड, केसेस की वर्ब है केम। इन्वॉल्विंग मतलब इन्वॉल्व करने वाले, यहाँ पे एडजेक्टिव है इन्वॉल्विंग। जुरिस्डिक्शन का मतलब होता है एम्बिट, स्कोप, दायरा, परव्यू, डोमेन या रियल्म, इस वर्ड को आप जानते हैं। रेमिशन का मतलब होता है माफ़ी, अबेटमेंट या डिक्रीज इन इंटेंसिटी। किसी को 20 साल की सज़ा मिली है, प्रेसिडेंट को लगा कि चलो कोई बात नहीं, इसको सज़ा माफ़ी कर देते हैं, 20 की जगह 2 साल की कर दी या उसको रिहा भी कर दिया, तो ये कहलाता है remission of sentences. Life sentence मिला था इन लोगों को जो है उम्र कैद मिली थी। कह रहे the court has put an end to all doubts by holding that the governor is bound by the state cabinet's advice when acting under Article 161 of the Constitution, that his reference to the president was inimical to the scheme of the Constitution, and that remission final remains firmly under the state's jurisdiction in this case. अब ये सारा मामला कोर्ट ने कैसे सुलझाया है ना, ये प्रेसिडेंट गवर्नर के बीच में आगे पीछे जा रहा है केस। कह रहा है कोर्ट ने विराम दे दिया, पुट एन एंड कर दिया, पूरी तरीके से एलिमिनेट कर दिया सारे डाउट्स को, सारे शकों को, और कैसे होल्ड करके इस बात को, इस बात को जोर देके कह करके दैट वो ये की। अब देखो कोर्ट ने तीन बातें कही। पहली बात है दैट वो ये गवर्नर ड्यूटी बाउंड है, गवर्नर की ये ड्यूटी है, फ़र्ज है, और कैसे स्टेट कैबिनेट की एडवाइस के साथ में जो कैबिनेट ने बोल दिया गवर्नर को तो उस पर हामी भरनी है, गवर्नर को उसके ऊपर समझ गए ना, मीन मेक उसमें नहीं निकालने हैं। और कब, जब बात हो व्हेन एक्ट वो कर रहे हो आर्टिकल 161 के अंडर में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के, तो आर्टिकल 161 में गवर्नर स्टेट काउंसिल की जो भी बात है उसको एडवाइस को जो है उसके लिए बाउंड है, उसको मानना ही पड़ेगा। तो पहली चीज़ तो कोर्ट ने ये होल्ड की। दूसरी चीज़ दैट लगा के फिर से बता रहा है दैट गवर्नर का जो रेफरेंस था, गवर्नर का जो रिफर करने का काम था इस पूरे मामले को प्रेसिडेंट की तरफ, कह रहे ये रेफरेंस ही अपने आप में अनफ्रेंडली था, इनिमिकल था, एडवर्स था, कॉन्ट्रेरी था, उल्टा था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की स्कीम के, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के संविधान के सिस्टम के। तो संविधान में ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ गवर्नर को ऐसा करना चाहिए, बिल्कुल संविधान के उल्टा जाके गवर्नर ने इस काम को किया। अब देखो इन्होंने तीसरी बात भी कही, दैट एंड दैट, देखो एंड लगा के बता रहे हैं दैट। तीसरी बात ये कि जो रेमिशन है, जो सजा माफ़ी है, वो रहता है फर्मली, मजबूती से स्टेट जुरिस्डिक्शन के दायरे में, स्टेट की विधानसभा के दायरे में, इस खास केस के अंदर। तो कोर्ट ने सारे डाउट्स को, सारे जो है एप्रीहेंशंस को यहाँ पे ख़त्म कर दिया, पुट एन एंड कर दिया, तीन बातों को जोर दे करके कह करके। द कोर्ट की वर्ब है has put, put an end to something मतलब किसी चीज़ को पूरे तरीके से रिटायर कर देना, है ना, ख़त्म कर देना। द गवर्नर की वर्ब इज बाउंड, यहाँ पे बाउंड एक्चुअल में वर्ब नहीं है, बाउंड एडजेक्टिव है, इज आपकी मेन वर्ब है। गवर्नर इज बाउंड, बाउंड का मतलब है बंधा हुआ, है ना। रेफरेंस की वर्ब है वॉज, इनिमिकल का मतलब होता है कॉन्ट्रेरी या उल्टा, अनफ्रेंडली, एडवर्स, किसी चीज़ के बिल्कुल खिलाफ, है ना। इनिमिकल, एडवर्स, अनफ्रेंडली, कॉन्ट्रेरी सब अपने बाद में टू लेते हैं, जो चीज़ जिसके खिलाफ होती है उसको बताने के लिए। रेमिशन की वर्ब है रिमेन्स, रेमिशन आप जानते हैं सजा माफ़ी या सजा में कमी। चलो सिंपल सा सेंटेंस है, लंबे हैं लेकिन आसान है ना। आ जाओ नेक्स्ट पैराग्राफ पे। अब यहाँ पे आपसे पूछेगा सवाल, आपके सामने क्वेश्चंस को प्रेजेंट करेगा। कह रहा है even when a constitution bench while resolving legal questions over the statutory powers of remission under CRPC held that the release of these convicts would require the center's concurrence. It had made it clear that the constitutional powers of President, Article 72, and the Governor, Article 161 remain untouched. कह रहा है यहाँ तक कि जब, इवन व्हेन, जब एक संवैधानिक पीठ ने, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने क्या किया, कह रहा है जब रिजॉल्व वो कर रही थी लीगल क्वेश्चंस को, कानूनी सवालों को, और किसके ऊपर, संवैधानिक पावरों के ऊपर, वैधानिक पावरों के ऊपर, स्टैट्यूटरी पावर के ऊपर, जो है सजा माफी की, रेमिशन की सीआरपीसी के अंडर में, इस कोड के अंडर में। कह रहे जब एक कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने सारे मामले को रिजॉल्व करते हुए जब ऐसा कहा था, हेल्ड का मतलब ही होता है कोर्ट जब भी होल्ड करती है ना तो उस चीज़ को जोर देके कोर्ट कहती है और आपको मानना ही पड़ेगा।
कह रहे जब कोर्ट ने जोर देके इस बात को कहा था कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने कि जो रिहाई है, जो रिलीज है इन सभी कॉन्विक्ट्स की, इसमें ज़रूरत पड़ेगी सेंटर की कंकरेंस की, सेंटर गवर्नमेंट की हामी की, अग्रीमेंट की। कह रहे ज़रूरत तो पड़ेगी, लेकिन इसने ये भी क्लियर कर दिया था, साफ कर दिया था कि जो संवैधानिक पावर्स हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल स्टैट्यूटरी पावर्स हैं, एक तो हमारे राष्ट्रपति साहब की और दूसरा राज्यों के गवर्नर्स की, इन दोनों आर्टिकल्स के अंडर। कह रहा है ये पावर्स भी बनी हुई हैं अनटच्ड, इन पावर्स को टच नहीं किया जा सकता, इन पावर्स के ऊपर किसी दूसरे का जोर नहीं है। आई बात समझ में? तो सेंटर के पास ये मामला इसीलिए गया क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने कहा था कि सेंटर की कंकरेंस होनी चाहिए। तो सेंटर की कंकरेंस तो हुई या नहीं हुई बात की बात है, ये मामला फंस गया प्रेसिडेंट और गवर्नर के बीच में। तो हमारा यही कहना है इस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का भी कि इन दोनों की पावर्स अनटच्ड हैं, इनकी पावर्स के लिए इनको किसी से पूछना नहीं है। आई बात समझ में? कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की वर्ब है हेल्ड, रिलीज की वर्ब है वुड रिक्वायर। वुड रिक्वायर मतलब रिक्वायर करेगा, वुड यहाँ पे वीक फ्यूचर को बता रहा है। कंकरेंस मतलब कन्वर्जेंस यानी कि अग्रीमेंट, आपसी सहमति। इट की वर्ब है हैड मेड, इट आया है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के लिए। कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स की वर्ब है रिमेन, अनटच का मतलब है जो बिल्कुल भी प्रभावित ना हो, जिसको ऊपर, जिसके ऊपर किसी का थोड़ा भी जोर ना हो, अनटच्ड। कह रहा है in the light of this and the position that remission powers are exercised solely on the cabinet advice, there was no infirmity in the state's recommendation to the governor in 2018 for their release. कह रहा है इन लाइट ऑफ दिस, इस मामले को देखते हुए, इस मामले पे प्रकाश डालते हुए, कंसीडर करते हुए, और इस पोजीशन पे भी दैट वो ये कि जो रेमिशन पावर्स हैं, जो सजा माफ़ी की ताकत है, उनको एक्सरसाइज किया जाता है अकेले और किसके ऊपर, solely on cabinet advice, cabinet की एडवाइस पे, खाली उसी की एडवाइस पे अकेले जो है इसको एक्सरसाइज किया जाता है। तो कह रहा है इस मामले में कोई भी इन्फॉर्मिटी नहीं थी, कोई भी वीकनेस नहीं थी। इन्फॉर्मिटी का मतलब होता है वीकनेस, और किसमें, स्टेट की रिकमेंडेशन में गवर्नर के सामने 2018 में उनके रिलीज के लिए। तो इस संवैधानिक पीठ ने ये बोला था कि गवर्नर की पावर्स अनटच्ड हैं, उसको किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन इसके साथ में इस, इस मामले को अगर आप देखो जिसमें ये लिखा हुआ है कि गवर्नर जो है ना वो सिर्फ कैबिनेट की एडवाइस पे ही काम करेगा। तो जब कैबिनेट से एडवाइस आ चुकी है और गवर्नर की पावर्स अनटच्ड हैं, तो गवर्नर ने क्यों इस मामले को राष्ट्रपति के पास भेजा, उसको ज़रूरत ही नहीं थी। रेमिशन पावर्स की वर्ब आर एक्सरसाइज्ड पैसिव वॉइस में, सोनली मतलब अकेले अकेले, इन्फॉर्मिटी मतलब वीकनेस, इसकी वर्ब है वॉज। ये आया है देयर नाम के इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट के बाद। देयर के बाद में जब भी कोई वर्ब आएगी उसका सब्जेक्ट जो है वर्ब के बाद में रखा जाएगा, है ना। इन्फॉर्मिटी मतलब वीकनेस या डेबिलिटी, इसके लिए अच्छा वर्ड है डेबिलिटी।
जब आप गरीब हो जाते हो, बहुत गरीब नहीं मतलब बूढ़े हो जाते हो, तो आपकी बॉडी में इन्फॉर्मिटी या डेबिलिटी आ जाती है। लेकिन स्टेट गवर्नमेंट के एक रिकमेंडेशन में कोई भी इन्फॉर्मिटी नहीं थी। कह रहा while the bench has done well to put an end to doubts about governor's remission power and the manner of its exercise, a sticking point remains. तो कोर्ट ने सारा मामला खत्म ही कर दिया। कोर्ट ने गवर्नर को बोल दिया आपकी पावर्स अनटच्ड हैं, स्टेट गवर्नमेंट ने आपको बोला है और आपको मानना ही पड़ेगा, यूज़ करो अपनी पावर को और इस बच्चे को छोड़ो, है ना, इस आदमी को छोड़ो। कह रहे जहाँ बेंच ने बड़ा अच्छा काम कर दिया है, डन वेल कर दिया है, इस पूरे मामले को, सारे डाउट्स को एंड पुट करके ख़त्म करके, और किस बारे में, गवर्नर की सज़ा माफ़ी की पावर्स को लेकर के और उस तरीके को लेकर के जिसमें इसको एक्सरसाइज किया जाता है, इस पावर का इस्तेमाल किया जाता है। कह रहे जहाँ ये अच्छा काम हो गया है, अभी भी एक झगड़े की जड़ जो है, स्टिकिंग पॉइंट जो है बना हुआ है, रिमेन्स। स्टिकिंग मतलब चिपकने वाला पॉइंट आप जानते हैं, तो जहाँ पे चीज़ें अभी भी चिपकी हुई हैं ऐसा एक पॉइंट अभी भी बना हुआ है। बेंच की वर्ब हैज़ डन, पॉइंट की वर्ब रिमेन्स। आगे बढ़ते हैं, कह रहा nothing has been said on what should be done when the absence of any time frame for president और the governor is cynically exploited to indefinitely delay executive decisions. कह रहा कुछ भी नहीं कहा गया कोर्ट के द्वारा, नथिंग हैज बीन सेड, और किस चीज़ के बारे में भाई, क्या किया जाना चाहिए, व्हाट शुड बी डन, और कब, जब एब्सेंस हो, जब ना मौजूदगी हो किसी भी निश्चित टाइम फ्रेम की, समय सीमा की, प्रेसिडेंट साहब या गवर्नर साहब के लिए। कह रहा जब ये एब्सेंस जो होती है इसको सिनिकली, बहुत ही मॉकिंगली, बहुत ही उपहास के तौर पे एक्सप्लॉइट किया जाता है, इसका मिसयूज़ किया जाता है लंबे वक्त के लिए, इनडेफिनेटली या एंडलेस वक्त के लिए डिले करने के लिए एग्जीक्यूटिव के ऑर्डर को, विधानसभा या लोकसभा के डिसीजंस को। तो इस मामले में कोर्ट ने कुछ भी नहीं कहा कि लोकसभा या विधानसभा ने कुछ कह दिया है, लेकिन कोई भी टाइम फ्रेम नहीं है गवर्नर और प्रेसिडेंट की जो है डिसीजन का, है ना, उनकी कंकरेंस का। तो इसी टाइम फ्रेम की एब्सेंस को अगर जानबूझ करके एक्सप्लॉइट करता हुआ दिखे गवर्नर या प्रेसिडेंट, तो क्या किया जाना चाहिए, कोर्ट को इस बारे में कुछ बोलना चाहिए था, है ना। इस केस में यही तो हुआ है, नथिंग की वर्ब हैज बीन सेड, व्हाट की वर्ब है शुड बी डन, एब्सेंस की वर्ब है इज एक्सप्लॉइटेड। तो एक सवाल सा बन गया ना यहाँ पे, इसीलिए इंक्विजिटिव टोन है आज की, सवाल पूछे जा रहे हैं आपसे कि क्या किया जाना चाहिए ऐसे केस में, व्हाट शुड बी डन। चलो, सिनिकली मतलब इन सिनिकल या मॉकिंग मैनर। सिनिक्स वो लोग होते हैं जो हर चीज़ को मॉक करते हैं, इनको अच्छी चीज़ भी बुरी लगती है और बुरी चीज़ भी बुरी लगती है, है ना। इंसानियत का जिसमें विश्वास ना हो वो इंसान होता है सिनिकल, है ना। चलो, कह रहा है it is impractical for every matter to be to be escalated to the point that the Supreme Court needs to invoke its, its extraordinary powers under Article 142. कह रहा है ये बहुत ही इम्प्रैक्टिकल है, अव्यवहारिक है, हर मामले को एस्केलेट किया जाना इस पॉइंट तक जहां पे सुप्रीम कोर्ट को ज़रूरत पड़े एक्टिवेट करने की अपनी खास ताकतों को आर्टिकल 142 के अंडर। तो हर बार सुप्रीम कोर्ट ऐसे बीच में नहीं पड़ेगी कि इस लड़के को छोड़ दो, उस लड़की को छोड़ दो, है ना। ये गवर्नर और प्रेसिडेंट्स को खुद को समझना है कि इस टाइम फ्रेम की एब्सेंस का वो एक्सप्लोइटेशन ना करे, है ना? जानबूझ करके किसी मामले को अपनी जेब में ना अटकवाएँ। इट की वर्ब है इज़, सुप्रीम कोर्ट की वर्ब है नीड्स। टू बी एस्केलेटेड यहाँ पे पैसिव इन्फिनेटिव है, मैटर को एस्केलेट नहीं किया जाना चाहिए। और इन्वोक करने का मतलब होता है जगाना। आगे बढ़ेंगे। अभी मैंने एक वर्ड यूज़ किया जेब में रखना। प्रेसिडेंट और जो है ना गवर्नर, इनके क्लोज का नाम ही है पॉकेट क्लोज। ये किसी भी मामले को अपनी पॉकेट में, अपनी जेब में रख लेते हैं, चाहे तो ये अपने पूरे कार्यकाल में उस मामले पे कोई भी विचार ना करें, कोई इनको कुछ कह नहीं सकता कि पाँच साल हो गए हैं, पंद्रह साल हो गए, इनकी पॉकेट में वो मामला रखा हुआ है, उसको इन्होंने पॉकेट कर दिया है। कह रहा however the judgment should not be seen as any endorsement of the claims of innocence of the convicts in the dastardly conspiracy. कह रहा है फिर भी ये जो जजमेंट आई है सुप्रीम कोर्ट की, इसको बिल्कुल ना देखें किसी भी प्रमोशन के तौर पे, इंडोर्समेंट के तौर पे उन दावों का जो है मासूमियत का, इनोसेंस का, इन सभी कॉन्विक्ट्स की, इन सभी लोगों की, है ना, जो कॉन्विक्ट जिनका कॉन्विक्शन हो चुका है इस डास्टर्डली कॉन्स्पिरेसी में, इस ऐसी साजिश में जो बड़ी कायरता भरी थी, है ना। प्रेसिडेंट पे, पीएम पे आपका बस नहीं चल रहा तो आपने जाके उसको बॉम्ब से उड़ा दिया, तो कायरता भरा काम किया गया था इन लोगों के द्वारा हाईली कावर्डली कॉन्स्पिरेसी के अंदर। जजमेंट की वो should not be seen in passive voice. Conspiracy मतलब साजिश, प्लॉट, कबाल, मैकेनेशन, ठीक है ना। चलो कह रहा and whether governments should recommend remission on the basis of public opinion remains a question to ponder. अब लास्ट में एक और सवाल पूछा है, कह रहे लेकिन जो सरकारें हैं, हाँ या ना, कह रहे इन सरकारों को रिकमेंड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए किसी भी रेमिशन को, सजा माफ़ी को, लोगों के कहने पे, ऑन पब्लिक ओपिनियन, जैसा भी तमिलनाडु में हुआ है। कह रहे हाँ या ना, ये करना चाहिए कि नहीं। कह रहे ये बना हुआ एक सवाल आज भी पॉन्डर करने के लिए, डीपली सोचने के लिए। तो क्या सरकार अगर लोग कहे तो किसी को भी छुड़वा दे, है ना, ये सवाल भी हमारे सामने है, इस सवाल पे भी हमें सोचना पड़ेगा। गवर्नमेंट्स की वर्ब है शुड रिकमेंड, और इस पूरे क्लोज की वर्ब है remains. Whether government should recommend, इस पूरे क्लोज को कहते हैं नाउन क्लोज, इसकी वो बन गई रिमेन्स। चलो पॉन्डर मतलब थिंक या डेलिबरेट या रुमिनेट डीपली, किसी चीज़ के ऊपर विचार करना। चलिए थोड़ा इन्फॉर्मेटिव आर्टिकल था, कॉन्स्टिट्यूशनल लैंग्वेज है, मुश्किल लगती है पढ़ने में, लेकिन अब आपको आसान लग रही होगी। अब इस कॉन्सेप्ट को मैं आपको करवा देता हूँ जो मैं ऊपर छोड़ के आया था, है ना। आज के क्विज पे इस पे क्वेश्चंस बनेंगे। कॉन्सेप्ट ये है कि प्रेजेंट, प्रेजेंट या पास्ट हो, परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस और परफेक्ट टेंस बराबर होते हैं एक दूसरे के, अगर उन दोनों के साथ में फोर प्लस ड्यूरेशन लगा हो। फोर प्लस ड्यूरेशन, सिंस की बात नहीं हो रही अगेन, फोर प्लस में ड्यूरेशन आ गई हो, टाइम ड्यूरेशन, तो परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस बराबर ही है, चाहे प्रेजेंट में लगाओ चाहे पास्ट में इस कॉन्सेप्ट को आप यूज करो। जैसे he has been studying for three hours and he has studied for three hours. पहले का मतलब है वो स्टडी कर चुक कर रहा है तीन घंटों से। अब देखो दूसरे का मतलब भी यही है, वो स्टडी कर रहा है तीन घंटों से। मीनिंग में कोई भी डिफरेंस नहीं है। दूसरे में ये मत समझना कि उसकी स्टडी पूरी हो चुकी है। फोर के साथ में अगर ड्यूरेशन आ जाए तो चाहे प्रेजेंट कंटिन्यूस लगाओ, परफेक्ट कंटिन्यूस लगाओ, चाहे परफेक्ट लगाओ, एक ही बात है। अब आप पूछोगे सर दो टेंसेस की ज़रूरत ही क्या है, अगर ऐसा ही है तो एक ही टेंस बना देते।
पहले वाला ही सही हो जाता, फिर दूसरे की ज़रूरत ही क्या थी, इनका मीनिंग एक जैसा क्यों है? तो इसके दो रीजन है। इन दोनों का मीनिंग तो एक जैसा है, लेकिन इन दोनों का एम्फेसिस अलग अलग है। कैसे? फर्स्ट वाले केस के अंदर सारा एम्फेसिस है वर्क में। तीन घंटे से वो क्या कर रहा है, तीन घंटे से वो पढ़ाई कर रहा है, ठीक है, सारा एम्फेसिस है ऑन द वर्क. और सेकंड वाले में सारा एम्फेसिस है घंटे पे, यानी टाइम पे, यानी कि ड्यूरेशन पे, यानी कि ड्यूरेशन पे। वो कब से पढ़ रहा है? वो तीन घंटे से पढ़ रहा है। समझ में आ गई बात? पहले वाले में तीन घंटे से क्या कर रहा है? तीन घंटे से पढ़ रहा है। दूसरे वाले में पढ़ कब से रहा है? तीन घंटे से पढ़ रहा है। तो जब आपको टाइम पे जोर देना था तो पर, जो एक परफेक्ट यूज़ करें, जब काम पे जोर देना हो, जो काम हो रहा हो, तब परफेक्ट कंटिन्यूस को यूज़ करें। दोनों ही करेक्ट हैं, दोनों ही ठीक है। तो ये तो था फर्स्ट रीजन दोनों के आपस में इंटरचेंज होने का। अब देखो सेकंड रीजन, ये थोड़ा और बड़ा है। ये दो सेंटेंस है, I have been knowing him for six years and I have known for him for six years. मैं उसे छः सालों से जानता आ रहा हूँ और मैं उसे छः सालों से जानता आ रहा हूँ। फर्स्ट वाला सेंटेंस टेक्निकली करेक्ट होना चाहिए, लेकिन इनकरेक्ट है। भाई ऊपर स्टडिंग था, ये करेक्ट था, तो यहाँ पे नोइंग आ गया है ना। छः सालों से जान रहा हूँ तो छः साल पहले भी जानता था, आज भी जानता हूँ, लेकिन फिर भी फर्स्ट वाला सेंटेंस इनकरेक्ट है। अब देखो क्यों। नो एक ऐसी वर्ब है जो कहलाती है स्टेटिव वर्ब, और स्टेटिव वर्ब कभी भी कंटिन्यूस टेंस में यूज नहीं होती है, चाहे परफेक्ट कंटिन्यूस हो, चाहे पास्ट कंटिन्यूस हो, चाहे प्रेजेंट कंटिन्यूस हो, है ना, चाहे फ्यूचर कंटिन्यूस हो। स्टेटिव वर्ब्स कभी भी अपने अंदर टाइम कंजम्पशन नहीं होता उनमें। किसी को जानना है तो जानना है, एक सेकंड की बात है, या तो जानते हो या नहीं जानते हो। जान रहा हूँ ऐसा कोई भी वर्ड English में नहीं होता। तो नोइंग जो आपने यूज़ किया है परफेक्ट कंटिन्यूस में, ये इनकरेक्ट है। ये सारी स्टेटिव वर्ब्स ऐसे ही काम करेंगी। Know, consider, possess, own, believe, remember, love, hate और अंडरस्टैंड। बेसिक्स में आप देखोगे इस कॉन्सेप्ट को हम ऑलरेडी कर चुके हैं बहुत डिटेल में, वही कॉन्सेप्ट आपको करवा रहा हूँ। तो इस वजह से फर्स्ट सेंटेंस को ऐसा नहीं लिख सकते, इसलिए हमें प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को रखना पड़ा इस तरह के मीनिंग्स करने, करवाने के लिए, क्योंकि कुछ वर्ब्स ऐसी हैं जिनको आप वर्ब के एनजी फॉर्म में यूज़ कर ही नहीं सकते। स्टडिंग तो आ जाएगा, लेकिन knowing, possessing, owning, believing, remembering, loving, hating और अंडरस्टैंडिंग नहीं आ सकता। आ गई बात समझ में? तो ऐसे पीपीसी प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस और पीपी प्रेजेंट परफेक्ट एक दूसरे के बराबर होते हैं, दो रीजंस की वजह से। चलो, तो यहाँ भी आ सकता था शुरू में भी हैव बीन कैंपेनिंग की जगह ऐसा भी लिखा जा सकता था हैव कैंपेन्ड फॉर ईयर्स, इसमें ईयर्स के ऊपर जोर दे दिया जाता अगर परफेक्ट टेंस में इसको अपने चेंज कर देते। अब आ जाओ क्विज पे, ताकि क्विज के अंदर ये कॉन्सेप्ट आए तो आप इसको हैंडल कर सको, है ना। लास्ट क्वेश्चन ईजी है, एम्ब्रॉयड का मीनिंग आपको पूछा है, आता होगा ऑलरेडी। ये भी बहुत ईजी है। किसी चीज़ पे बहुत डीपली थिंक करना, उसको क्या बोलते हैं English में? सिनिकल बोलते हैं, रूमिनेट बोलते हैं, डेलिबरेट बोलते हैं, रेमिशन बोलते हैं, एनिमिकल बोलते हैं, पॉन्डर बोलते हैं, ना। सारे वर्ड्स आ चुके हैं।
थर्ड के अंदर आपसे पूछे हैं चार वर्ड्स, चार में से कौन सा वर्ड यहाँ पे फिट बैठेगा वोकेबलरी के हिसाब से। और फोर्थ में आपसे दैट और दोज में डिफरेंस पूछा है, दैट दोज और देम क्या लगाओगे यहाँ पे ताकि मीनिंग आपका सेट बैठे। देख लेना पावर्स के लिए लगाना है, जो भी लगाना है, हिंट आपको मैं दे रहा हूँ। अब फर्स्ट और सेकंड में दो एरर्स हैं, यहाँ पे आपको चेक करना है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस क्या यूज़ किया जा सकता है या नहीं, और दूसरा चेक करना है वन ऑफ के बाद में किस तरह के नाउन्स आते हैं। हिंट मैंने आपको दे दी, अब गलती नहीं होनी चाहिए, ठीक है। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ सारी हिंट्स देने के बाद, पूरा क्लास देखने के बाद एटलीस्ट पाँच मार्क्स छः में से आपके आएंगे। कमेंट सेक्शन में लिंक रखा है, आंसर रखे हैं, जा करके चेक करो हिंट्स के साथ में आंसर से अपने आंसर्स को, और मुझे मैच करके बताओ आउट ऑफ सिक्स आपको कितने मार्क्स मिले। जितने भी मिलते हैं लिखा करो, एक दो, आप दस पंद्रह दिन अलग से टाइम निकालो इस चीज़ के लिए, तैयारी करो, प्रिपेयर करो। आप जो एक दो से चार पाँच की जर्नी है दस से पंद्रह दिन में पूरी कर लोगे, है ना। चलिए मुलाकात होगी नेक्स्ट क्लास में। एक लाइक और एक शेयर दें। सभी Courses available हैं एप्लीकेशन पे, ये नंबर इस पर व्हाट्सअप करें, आपको रिप्लाई मिल जाएगा regarding your queries on courses and application, है ना। चलिए अंटिल then signing out.